हेलो दोस्तों, मैं एस आर बेनीवाल आपके लिए जूलॉजी का नेक्स्ट वीडियो लेके आया हूँ। पिछले वीडियो में अपन ने देखा था कोशिका सिद्धांत, Cell Theory, यानी Cell Theory के बारे में मैंने आपको चार कथन लिखवाए थे, बोलो, या चार लाइनें लिखवाई थी, वही Cell Theory में इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आगे आज अपन उसी Cell Theory की इंपॉर्टेंस यानी कि महत्व देखेंगे। कोशिका सिद्धांत अपने कहाँ काम आता है उसके बारे में अपन आज अध्ययन करेंगे। तो कोशिका सिद्धांत का महत्व है, कोशिका सिद्धांत का महत्व है, कोशिका सिद्धांत का महत्व क्या है उसके बारे में अपन अभी अध्ययन करेंगे। कोशिका सिद्धांत के महत्व में सबसे पहला जो महत्व है वो कोशिका की अपन संरचना देख सकते हैं, स्ट्रक्चर कैसा है कोशिका का, कोशिका में रासायनिक संगठन क्या है, तो उसके बारे में अपन अध्ययन करते हैं। तो कोशिका सिद्धांत का जो आपके पहला महत्व है वो है कोशिका की संरचना यानी स्ट्रक्चर एवं रासायनिक संगठन का अध्ययन। इसमें कोशिका की संरचना के अंदर कोशिका की जो संरचना शब्द है, स्ट्रक्चर शब्द है, इसमें अपन इसकी आकृति और आकार के बारे में अध्ययन करेंगे। और उसके बाद में जो आगे शब्द है रासायनिक संगठन यानी केमिकल ऑर्गेनिज्म, यानी इसके अंदर कौन-कौन से जो रसायन है वो पाए जाते हैं, किन-किन रसायनों से मिलकर अपनी कोशिका बनी होती है, उसके बारे में अध्ययन अपन करेंगे। अगला है कोशिकीय अंतरक्रियाओं का अध्ययन। कोशिकीय अंतरक्रियाओं का अध्ययन।
यानी कि कोशिका के क्या क्या कार्य होते हैं, उन कार्यों के बारे में, और कोशिका के जो होते हैं अंतर कार्य, उनके बारे में अपन अध्ययन करेंगे। इसके बाद में जो आपका तीसरा पॉइंट आता है वो है भ्रूणिकी, एम्ब्रियोलॉजी। भ्रूणिकी को इंग्लिश में कहते हैं एम्ब्रियोलॉजी। भ्रूणिकी किसे कहते हैं? भ्रूणिकी का अर्थ है भ्रूण विज्ञान, भ्रूण के बारे में अध्ययन करना। भ्रूण का अध्ययन क्या कहलाता है? भ्रूणिकी कहलाता है। और भ्रूण को अंग्रेजी में कहते हैं एम्ब्रियो। क्या कहते हैं? एम्ब्रियो। और अध्ययन करने को कहते हैं लॉजी। तो भ्रूण की जो अध्ययन की शाखा होती है उसे क्या कहते हैं? एम्ब्रियोलॉजी कहते हैं। और इसका जो आपके सर्वप्रथम भ्रूणिकी में कोशिका सिद्धांत को जो महत्व दिया था वो दिया था कोलिकर ने। किसने दिया था? कोलिकर नामक एक वैज्ञानिक था, उसने बताया कि अपन कोशिका सिद्धांत को भ्रूणिकी में भी उपयोग में ले सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पे आपके एक और वैज्ञानिक आए, उनका नाम था वीवोर्स। उन्होंने रोग विज्ञान में कोशिका सिद्धांत को महत्व दिया। उन्होंने बताया रोग विज्ञान के अंदर, यानी जो अलग अलग प्रकार के रोग होते हैं, जैसे कोशिकी रोग होते हैं, कैंसर होते हैं, या अपने शरीर में टीबी जैसे अनेक रोग होते हैं, उन रोगों का पता लगाने में, रोग निदान में, रोग विज्ञान या रोग निदान विज्ञान, यानी कि उन रोगों का कैसे उपचार किया जा सकता है। कैंसर होता है, कैंसर अपनी कोशिकाओं के अंदर पाया जाता है, कोशिकाएं अनियमित रूप से वृद्धि करने लग जाती हैं, तो उनको कैसे रोका जा सकता है या उसका उपचार कैसे किया जाता है, ये किसके द्वारा अपन को पता चला? कोशिका सिद्धांत के द्वारा। यानी अपने जब कोशिका का अध्ययन किया, कोशिका सिद्धांत का अध्ययन किया कि वास्तव में कोशिका है क्या, कोशिका की क्या संरचना होती है, या ये कोशिका जो अनियमित वृद्धि करने लगी है इसके पीछे क्या कारण है, तो ऐसे लॉजिकों का, ऐसे तथ्यों का पता करने के लिए अपने पास में क्या काम आया? कोशिका सिद्धांत काम आया। और कोशिका सिद्धांत को रोग विज्ञान में महत्व किसने दिया ये पूछे तो वीवर्स नामक वैज्ञानिक ने दिया। किसने दिया? वीव वीवर्स वीरवोर्स नामक वैज्ञानिक ने रोग विज्ञान में कोशिका सिद्धांत को महत्व दिया। अब अपन ने यहां तक बात की, सबसे पहले मैंने आपको कोशिका सिद्धांत बताया, उसके बाद में कोशिका सिद्धांत के महत्व। अब कोशिका सिद्धांत के कुछ अपवाद है। कोशिका सिद्धांत के कुछ क्या है? अपवाद है। बात करें उन अपवादों के बारे में तो इसमें आपको ये देखने को मिलेगा कि अपवाद, कोशिका सिद्धांत का अपवाद क्या है। अपन ने सबसे पहले आप अध्ययन किया था कोशिका के बारे में तो देखा कि कोशिका के बिना जीवन संभव नहीं है, कोशिका के बिना जीवन संभव नहीं है। अब एक वायरस, प्रोटोजोआ वायरस ही है, वायरस नामक एक जो सूक्ष्म जीव होता है, वायरस क्या होता है? इसे विषाणु कह सकते हैं, इंग्लिश में वायरस कहते हैं या विषाणु भी कहते हैं। इसकी ये प्रकृति रहती है कि वायरस यदि किसी सजीव के शरीर के संपर्क में आता है, यदि किसी सजीव सतह के संपर्क में आता है तब तो ये होता है सजीव, और यदि ये निर्जीव सतह के संपर्क में आता है तब ये हो जाता है निर्जीव। यानी वायरस अपनी शरीर की सतह से चिपका, शरीर की सतह से चिपकने के बाद में वो सजीव जैसी क्रियाएं करने लग जाएगा, यानी अपनी प्रजाति की संख्या बढ़ाने लग जाएगा। और जैसे ही वो निर्जीव सतह के संपर्क में आता है तो वो मृत हो जाता है। अभी आप सभी को पता है कोरोना वैश्विक महामारी चल रही है। कोरोना वायरस, कोरोना वायरस पूरे विश्व में हाहाकार मचा दिया इस कोरोना वायरस ने। और ये वायरस इतना सूक्ष्म है, ऐसे दिखता तो है नहीं, अपने सामने आता है ये लो कोरोना आ गया या वो कोरोना जा रहा है, नहीं, इतना सूक्ष्म वायरस है। और ये वायरस एक संक्रमित व्यक्ति जब छींकता है या खांसता है तो उसके थूक के साथ में, उसके पीक के साथ में ये उछलता है और उछल के जब सीधा दूसरे सजीव के संपर्क में आ जाता है। जैसे अपन खड़े हैं, मेरे सामने कोई व्यक्ति मेरे नजदीक खड़ा है, मैं खांसा, मेरे थूक में कोरोना वायरस था, ये एक प्रजाति का इसको नाम दिया गया है और ये होने से पहले इसका कोई नाम नहीं था, ठीक है। तो जैसे ही वो वायरस सामने वाले की शरीर की सतह के संपर्क में जाएगा तो वो वहां जाने के बाद में सजीव जैसी क्रियाएं करने लगेगा। धीरे धीरे वो उसके शरीर के अंदर अपनी प्रजाति की यानी जनन की क्रिया करेगा, अपने समुदाय को बढ़ाएगा, फैलाएगा और वो सभी जाके अपने जो श्वसन तंत्र होता है, फेफड़े होते हैं, वहां जाके वहां पे ये संक्रमण ज्यादा फैलता है, वहां जाके उस श्वसन तंत्र को ये बाधित करते हैं, उस श्वसन तंत्र को ये क्या करते हैं, बाधित करते हैं और इससे मनुष्य की मौत तक हो जाती है। आपको पता है कोरोना यदि कोई व्यक्ति पहले से बीमार है, यदि कोई व्यक्ति पहले से बीमार है, जैसे उसमें दमा यानी कि जो श्वास लेने में अस्थमा नामक एक रोग होता है, ठीक है, तो वो है, टीबी है, या और भी श्वास से संबंधित या अन्य कोई रेगुलर उसका इलाज चल रहा है, ऐसा रोग है उसमें, तो उस रोग में ये कोरोना ज़्यादा फैलता है। क्या कारण होता है कि उस शरीर के अंदर जो प्रतिरक्षी होते हैं, जिसका वो ट्रीटमेंट ले रहा है, जिस बीमारी का वो ट्रीटमेंट ले रहे हैं, उस वायरस को मारने के अंदर जो ट्रीटमेंट होते हैं वो काम आते हैं, और इसके ऊपर ये ट्रीटमेंट कार्य नहीं कर पाते, या शरीर के अंदर जो एंटीबॉडी होती हैं वो इस वायरस के खिलाफ लड़ नहीं सकती हैं, तभी क्या होता है, जान चली जाती है। तो यहाँ पे ये जो अपवाद है ना, ये अपवाद बड़ा खतरनाक अपवाद है, लोगों की जाने तक ले लेता है। इसीलिए देखो बीच में लॉकडाउन लगाया, लॉकडाउन दो तीन दिन तक लॉकडाउन रखते हैं, यानी लॉकडाउन रखने से ये कोरोना मरते थोड़ी। लॉकडाउन रखने का कारण ये है कि जैसे किसी वस्तु के संपर्क में ये वायरस आया हुआ है तो ये निर्जीव सतह पर ज़्यादा से ज़्यादा 24 या 48 घंटे तक जीवित रह सकता है, इससे ज़्यादा नहीं रह सकता। माना कि आठ आठ से दस घंटे तक रहता है, लेकिन 24 से 48 घंटे से ज़्यादा किसी निर्जीव सतह पर यह सजीव नहीं रह सकता है, तो वो वहाँ पे वायरस नष्ट होता है और निर्जीव होके गिर जाता है। तो ये है लॉकडाउन रखने का या लोगों के बीच डिस्टेंस रखने का या बार बार सैनिटाइज करने का ये कारण है। तो अपने अपवादों के अंदर अपन ने देखा, इसमें अकोशिकीय प्रोटोजोआ, अकोशिकीय प्रोटोजोआ, अकोशिकीय अर्थ यहाँ पे शब्द आया है तो आप समझ लो कि इसमें कोशिका नहीं है। और कुछ ऐसी कोशिकाएं होती हैं जिनमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। अब मैं आपको एक बात पहले बता रहा था कि यदि कोई कोशिका है तो उसके अंदर केंद्रक है। केंद्रक का अर्थ है न्यूक्लियस। केंद्र मतलब अपन बोलते हैं सेंटर। सेंटर यानी कि जो किसी भी शरीर में या किसी भी कोशिका के अंदर जो मेन मेन भूमिका होती है, इसे आप किंग कह सकते हो, सेंटर को, केंद्रक को। तो कोशिका के अंदर केंद्रक पाया जाता है, लेकिन अपवाद स्वरूप कुछ ऐसी कोशिकाएं पाई जाती हैं जिनमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। यहाँ पे बैक्टीरिया और नील हरित शैवाल भी कुछ ऐसे होते हैं जिनके अंदर केंद्रक पाया तो जाया पाया तो जाता है, लेकिन केंद्रक के चारों ओर एक आपको पता है, केंद्रक के चारों ओर केंद्रक झिल्ली पाई जाती है। केंद्रक के चारों ओर क्या पाई जाती है? केंद्रक झिल्ली पाई जाती है। तो नील हरित शैवाल व बैक्टीरिया में किसमें? नील हरित शैवाल और बैक्टीरिया वर्ग में और कुछ बैक्टीरियाओं में क्या होता है, ये नहीं पाई जाती है केंद्रक झिल्ली। बात ध्यान रखना है, यहाँ पे मैंने आपको दो बात बताई, एक तो वायरस है, वायरस के अंदर और कुछ अकोशिकीय कोशिकाएं, अकोशिकीय जंतु होते हैं, उनमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। और दूसरा मैंने बताया केंद्रक पाया तो जाता है लेकिन इनके चारों ओर क्या नहीं पाई जाती है, केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती है। ये केंद्रक होता है सीधा कोशिका द्रव्य के अंदर विस्तृत रहता है। तो कोशिका सिद्धांत और कोशिका सिद्धांत के बाद में इनके अपवाद के बारे में पढ़ने को मिलता है। उसके बाद में अपन देखते हैं कि कोशिका की संरचना, कोशिका की संरचना कह सकते हो आप, स्ट्रक्चर कह सकते हो, ठीक है। कोशिका संरचनाओं में सीधा यहाँ पे स्ट्रक्चर ढांचा देखो, ढांचे का एक तो अर्थ ये होता है जैसे कोई व्यक्ति अपन को कैसा दिख रहा है, एक उसका माप होता है कितना लंबा है कितना चौड़ा है ये, तो इसमें दो अलग अलग बात आ जाती है। एक तो आती है सीधी जो दिखती है वो तो होती है आकृति, सीधा जो अपन को दिखाई दे रहा है कोई वो तो होती है आकृति, शेप। एक होता है आकार, साइज। आकार को कहीं का अमाप लिखा हुआ भी मिलता है, कहीं आपको माप लिखा हुआ भी मिलता है। तो आकार का मतलब साइज और आकृति का मतलब शेप। इन दोनों के आधार पे अपन यहाँ इनका अलग अलग कोशिका को देखेंगे कि आकार के आधार पे इसे कैसे बांटा गया कोशिका को और आकृति के आधार पे कैसे बांटा गया है। यहाँ पे बात करें यदि अपन आकार की, तो कोशिका में, कोशिका आपको पता है सूक्ष्मदर्शी की सहायता से कोशिका को देखा जाता है। कोशिका का जो व्यास होता है वो दो म्यू से लेके कई मिलीमीटर तक होता है, कई एमएम तक होता है। बैक्टीरिया के अंदर जो कोशिकाएं पाई जाती हैं वो zero point zero zero two M M से, ठीक है, zero point zero zero five M M तक की पाई जाती है। एम एम का मतलब यहाँ पे माइक्रोमीटर से, यानी बहुत ही सूक्ष्म, एक सेंटीमीटर की वस्तु जब अपन को नहीं दिखाई देती है तो इनको अपन नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं, सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देख सकते हैं या माइक्रोस्कोप की सहायता से देखा जा सकता है। यहाँ पे जो आकार के बारे में आपको अध्ययन करने को मिलता है तो कोशिकाओं की अलग अलग प्रकार के आकार पाए जाते हैं। जो सबसे सूक्ष्म कोशिका होती है वो पाई जाती है सबसे सूक्ष्म कोशिका।
ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं कि सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका के अंदर आपके एक नाम आता है गैलीसेप्टिकम। गैलीसेप्टिकम। अब नाम थोड़े आपको पता है, साइंस लिए तो साइंस के अंदर अटपटे ही होते हैं। अब कुछ लोग कहते हैं गुरुजी मन तो याद को नहीं वे, इसको याद रखने के थोड़े अपने दिमाग में थॉट बनाओ, विचार बनाओ, अपने आप शॉर्टकट निर्मित करो। जैसे अब ये जो सबसे छोटी कोशिका पाई जाती है, ये ध्यान रखना सबसे पहले किसमें पाई जाती है? बैक्टीरिया में। किसमें पाई जाती है? बैक्टीरिया में। और बैक्टीरिया आपको पता हो तो रोग फैलाने का भी काम करता है। यहाँ पे आपके याद रखने के जो शॉर्ट फॉर्म कह सकते हो या शॉर्ट तरीका कह सकते हो, इतना कुछ शॉर्ट भी नहीं है जितना आप खुश हो रहे हो, लेकिन थोड़ा ठीक है, सहयोग हो जाएगा। यहाँ पे आप इसको अलग रखो, गैली सेफ्टी कम। अब अपने यहाँ पे क्या होता है, जो ध्यान कम रखता है ना उसे कहते हैं गला, कि गल हो गयो कहीं, ठीक है। सेफ्टी आपको पता है सुरक्षा, कम यानी जो कम रखता है। तो जो गैली कम सेफ्टी रखती है ना, वो जल्दी रोगों से ग्रसित होती है। क्यों होती है? क्योंकि छोटे छोटे बैक्टीरिया है वो अपन को दिखाई नहीं देते हैं और उस गैली के चिपक जाते हैं या सेफ्टी कम रखने की वजह से उसके अंदर घुस जाते हैं और उसे रोग ग्रसित कर देते हैं। तो यहाँ पे अपन को गैली से कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन याद रखने का तरीका है कि गैली सेफ्टी कम मत रख, नहीं तो सबसे छोटा सूक्ष्म जीव चिपक जाएगा। उसके बाद में सबसे छोटी कोशिका है, सूक्ष्म जीव नहीं है, सूक्ष्म जीव तो बैक्टीरिया आते हैं, लेकिन ये इसकी जो सबसे छोटी कोशिका होती है वो याद रखने की बात है कि सबसे छोटी कोशिका का नाम क्या है, तो गैलीसेप्टिकम। अब यहाँ पे सबसे बड़ी कोशिका का नाम आता है, सबसे बड़ी कोशिका, तो सबसे बड़ी कोशिका जो पाई जाती है वो शत्रुमुर्ग के अंडे में। किसमें पाई जाती है? शत्रुमुर्ग के अंडे में। पहले मैंने आपको ये दोनों बात बताई थी कि सबसे छोटी कोशिका और सबसे बड़ी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका बैक्टीरिया में पाई जाती है। उस दिन मैंने बैक्टीरिया का शायद नाम नहीं बताया था, गैलीसेप्टिकम, ये भी ध्यान रखना। और सबसे बड़ी कोशिका पाई जाती है वो शत्रुमुर्ग के अंडे में पाई जाती है। अब जो ये कोशिका होती है zero point zero zero two M M से भी छोटी, और शत्रुमुर्ग के जो अंडे में कोशिका पाई जाती है वो एक सौ पिचहत्तर एम एम व्यास वाली होती है। तो इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि कोशिका होती है।
आकार वाले में अपन ने बात की तो यहाँ पे अपने पास में आकार फिक्स आ गया। आकार होता है वो निर्धारित होता है। आकार का मतलब क्या होता है? निर्धारित होता है, इसमें कोई फेरबदल नहीं है। यहाँ पे आपके सबसे छोटी की बात की, सबसे छोटी की बात की तो 0.1 माइक्रोन, क्या आ गया? 0.1 माइक्रोन। ये किसमें पाई जाती है कोशिका? गैलीसेप्टिकम में, ठीक है। और सबसे जो बड़ी कोशिका पाई जाती है वो 175 mm, ये किसमें पाई जाती है? शुतुरमुर्ग के अंडे में। और ये किसमें पाई जाती है? गैलीसेप्टिकम में। तो ये बात ध्यान रखना कि अपन अभी तक आकृति की बात कर रहे हैं, आकार का तुलनात्मक अध्ययन करेंगे तो पता चलेगा, उसके अंदर परिवर्तित होता रहेगा, कोई फिक्स नहीं है कि ये गोल है तो गोल ही रहेगी, नहीं, उसके आकार में परिवर्तन हो सकता है। लेकिन आप माप कह सकते हो, माप कह सकते हो, साइज कह सकते हो, आकार कह सकते हो, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। सबसे छोटी कोशिका ये है और सबसे बड़ी कोशिका ये, ठीक है। इधर बात करें अपन आकृति की, आकृति में क्या है? आकृति गोल भी हो सकती है, लो गुरुजी आप गोल। आकृति चपटी भी हो सकती है, लो गुरुजी आप चपटी बना दी, ठीक है। आकृति आयताकार भी हो सकती है, यानी ऐसी भी हो सकती है, ठीक है। अब आपको पता हो तो तंत्रिका तंत्र होता है, तंत्रिका तंत्र का कोई आकार होता है क्या? आगे से ऐसे बालों वाला चेहरा, पीछे से पूंछ और ऐसे लंबा सा पाया जाता है, तो उसका कोई आकार फिक्स नहीं होता, ये लंबी भी हो सकती है, ठीक है, कसा भी हो सकती है, ठीक है। उसके बाद में अपन बात करें तो ये आकृति आपके अंडाकार भी हो सकती है, यानी जैसे भी आकार के आपको नाम आते हैं सब प्रकार की हो सकती है, जितने भी प्रकार आपको आते हैं सब चिपका दो। आकार में कोशिका के कई प्रकार के आकार होते हैं, कोशिका गोल हो सकती है, कोशिका सपटी हो सकती है, आयताकार हो सकती है, ये रोम युक्त हो सकती है, इसमें बाल भी लगे होते हैं, रोम युक्त, यानी जैसे मैंने आपको कहा तंत्रिका तंत्र, तो तंत्रिका तंत्र को ऐसा पाया जाता है। अब इस सही स्मार्ट बोर्ड पे नहीं बन रहा है, तो तंत्रिका तंत्र ये ऐसे रोम युक्त होता है, पौधे के आकार की मान लिया आपने। अब कुछ कोशिकाओं में पूंछ भी पाए जाते हैं, जैसे आप स्पर्म देख लो, शुक्राणु देख लो, शुक्राणु के अंदर पीछे लंबा सा पूंछ पाया जाता है जो उसको धकेलने का, उसको गति देने का कार्य करता है। तो आकृति अलग अलग हो सकती हैं, आकार मैंने आपको बता दिया। तो ये आकृतियां चेंज कैसे होती हैं, इसके ऊपर किसी का प्रभाव पड़ता है क्या? यहाँ पे आपको एक बात और ध्यान में रखनी है कि आकृति जो होती है ना, आकृति के ऊपर वातावरण का प्रभाव पड़ता है। आकृति के ऊपर किसका प्रभाव पड़ता है? वातावरणीय कारकों का प्रभाव पड़ता है। अब मैं आपको इस बात को ऐसे समझा सकता हूं, जैसे कुछ अपन बात करें ध्रुवीय प्रदेश की, तो जो ठंडे क्षेत्र में पाए जाते हैं वो लोग गोरे ज्यादा होते हैं, वो लोग गोरे ज्यादा होते हैं और कुछ ठिगने भी होते हैं। गोरे होने का फायदा है तो ठिगने भी होते हैं, उनकी लंबाई कम होती है। और जो गर्मी का क्षेत्र है जहाँ पे गर्मी ज़्यादा पड़ती है, जैसे अफ्रीका है, अफ्रीका के लोग अपने भैंस के जैसे होते हैं, ठीक है। किसी भैंस के बछड़ा नहीं है तो उसकी जगह अफ्रीका वाले को पकड़ के लेके आ जाओ, भैंस दूध दे देगी, ठीक है। तो वातावरण के जो कारक होते हैं उनका प्रभाव कोशिका की आकृति शेप पे पड़ता है, आकार पे नहीं पड़ता है। ऐसे नहीं है कि यह जो गैलीसेप्टिकम के अंदर कोशिका की आकृति 0.1 माइक्रोन होती है वो यहाँ आने पे 25 सेंटीमीटर हो जाएगी, नहीं। कोशिकाएं आपस में जुड़ जाती हैं या अपने शरीर के अंदर जो हार्मोन होते हैं वो अलग अलग तरीके से कार्य करने लग जाते हैं। जैसे अपने शरीर में जो काले रंग के लिए मेलेनिन नामक हार्मोन होता है उसका स्राव गर्मी के कारण ज़्यादा होता है। तो यही कारण होता है कि जहाँ गर्मी ज़्यादा होती है वहाँ के लोग काले होते हैं। अब देख लो अपने भारत का नसीब, ना तो ज़्यादा गर्मी ना ज़्यादा सर्दी, तो अपने यहाँ के लोग ना तो काले और ना गोरे, बीच के रह गए सांवले। अब यहाँ के लोग सांवले रह गए तो काले भी नहीं है गोरे भी नहीं है, उनको पता है, तो वो क्या करते हैं, गोरे होने के तरकी तरीके निकालते हैं, ब्यूटी पार्लर पे जाते हैं, मसाज करवाते हैं, कुछ तो पता पता नहीं क्या क्या करवाते हैं। तो वो वहाँ जाके अपने चेहरा साफ करवाते हैं और गोरे होते हैं एक दिन के लिए। अब वहाँ एक ब्लीच नामक जो पाउडर आता है वो अपने मुंह पे लगाया जाता है, उससे थोड़े समय के लिए क्या है ऊपर की डस्ट वस्ट हट जाती है और वो वापस व्यक्ति गर्मी के संपर्क में आता है ना तो जैसा होता है ना उससे भी खतरनाक हो जाता है, ठीक है। तो पहले तो, तो भी ठीक था, फिर भूत के जैसा लगने लगता है। तो ये तो वातावरणीय कारकों का प्रभाव पड़ता है। बाकी ऐसे तो गोरे होते हैं तो फेयर एंड लवली लगाने से क्या आपको पता है साउथ अफ्रीका में आप क्या सोच रहे हो, फेयर एंड लवली मिलती नहीं है, भारत वाली सब पूरी वहीं ले जाते और वहाँ ले जाके वो सब गोरे हो जाते हैं। नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये तो ठीक है अपने।
मन को राजी रखने के प्रयास है कि भाई इसको लगा लेंगे तो ठीक है, थोड़े गोरे हो जाएंगे। गोरे वोरे कुछ नहीं होना है। हाँ, पाउडर लगाते हो थोड़ी समय के लिए, जब तक वो ऊपर रहता है सफ़ेद सफ़ेद से लगते हो, उसके बाद में तो जैसे थे वैसे के वैसे भूत के भूत ही रहेंगे। तो वातावरणीय कारक जो होते हैं उसका प्रभाव अपनी कोशिकाओं पे पड़ता है, कोशिकाओं की जो आकृति होती है उसके ऊपर पड़ता है, हालांकि आकार के ऊपर ज़्यादा कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो उसके बाद में अपन बात करें इसके जो वातावरणीय कारकों के साथ साथ में अपने शरीर के अंदर जो परासरण की जो परासरण होता है कोशिकाओं में, जीवद्रव्य में, उस परासरण का भी प्रभाव पड़ता है। और दाब, तापमान, ये सब वातावरणीय कारकों के अंदर आ जाएंगे। तो इन सब का प्रभाव किस पे पड़ता है? कोशिका की आकृति पे। अब एक बात मैं आपको बताऊं, कोशिका से रिलेटेड यदि आपके कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन आता है तो ऐसे तो है नहीं साहब कि ओनली फॉर आपको आकृति के बारे में पूछ लेंगे, नहीं, कोशिका को समझाओ या कोशिका का विवरण। तो पहले यहाँ तक अपन ट्वेल्थ तक जैसे याद किया कि रट के इतना याद कर लिया, इतनी यहाँ पे कुछ फिक्स नहीं है। कोशिका के बारे में आया तो आपने कोशिका की आकृति समझा दी कि ऐसे होती है, गोल होती है, सपटी होती है, उसके वहां पे नाम जरूर लिख लेना आप। जैसे मैंने आपको बताया जो शुक्राणु होता है वो आकार में लंबा होता है, ठीक है। जो अपने तंत्रिका तंत्र होता है वो रोम युक्त होता है जिसके अंदर बाल पाए जाते हैं। तो इनकी कुछ आकृतियां बना देना। जैसे अंडा होता है, अंडा होता है किसका? शत्रुमुर्ग का अंडा अंडाकार होता है जो, और स्पर्म होता है शुक्राणु, उसके पीछे पुच्छ पाई जाती है। और अपने शरीर के अंदर जो अंडाणु होता है, एक होता है अंडा, एक होता है अंडाणु। मैन बॉडी के अंदर जो अंडाणु पाया जाता है वो फिक्स गोलाकार नहीं होता है, लेकिन ऐसे आकार का होता है। तो आपने ऐसा लिख के लिख दिया अंडाणु, ठीक है। शुक्राणु का चित्र बना के लिख दिया ये शुक्राणु, ठीक है। तंत्रिका तंत्र का चित्र बना के लिख दिया ये न्यूरॉन। तो इस तरह से आपके किताब के अंदर कुछ जो कोशिकाएं हैं उनकी संरचनाएं दी हुई है, उन संरचनाओं को देख लेना। क्वेश्चन आ जाए कोशिका की संरचना के बारे में, कोशिका की स्ट्रक्चर के बारे में, तो आपको ये दोनों समझाना है, तो आपको ये दोनों समझाना है। उसके बाद में अपने आगे जो आता है, मैंने आपको दो बात बताई यहाँ पे, एक तो आकृति और एक आकार। इसके साथ साथ में एक आपकी ये भी इंपॉर्टेंट है संख्या। इसके आधार पे आपके होते हैं जंतु एक कोशिकीय और दूसरे होते हैं बहुकोशिकीय।
ठीक है, इसके आधार पे आपके जंतु होते हैं एक कोशिकीय और द्विकोशिकीय। एक कोशिकीय में आपको उदाहरण मिलते हैं जैसे अमीबा, पैरामीशियम। ये क्या होते हैं, इनकी आकृति कैसी होती है, आपके सेकंड पेपर में आपको अध्ययन करने को मिलेगा इसके बारे में, तो ज्यादा कुछ नहीं बताऊंगा। एक कोशिकीय जंतु और बहुकोशिकीय। एक कोशिकीय वे जंतु जिनके शरीर में एक कोशिका पाई जाती है, वे जंतु जिनके शरीर में एक कोशिका पाई जाती है। बहुकोशिकीय वे जंतु जिनके शरीर में दो या दो से अधिक कोशिका पाई जाती है। अब मैंने यहाँ पे द्विकोशिकीय नहीं लिखा है, यदि आप लिखना चाहो और आपको कोई उदाहरण मिले तो द्विकोशिकीय भी आप लिख सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपके एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीवों को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है, तो आपको ध्यान रखना है वे जीव जिनमें एक कोशिका पाई जाती है वो तो हो जाएंगे आपके एक कोशिकीय, और वे जीव जिनके शरीर में दो या दो से अधिक कोशिका पाई जाती है वो होते हैं आपके द्विकोशिकीय। सॉरी, मैंने आपको यहाँ पे दो या दो से अधिक कोशिका के बारे में बहुकोशिकीय बताना था, मैंने द्विकोशिकीय बोला, बोलने में मिस्टेक हो जाती। तो यहाँ पे आपकी एक कोशिकीय यानी यूनिसेलर जंतु और यहाँ बहुकोशिकीय यानी मल्टीसेलर, यानी जिनमें दो या दो से अधिक कोशिकाएं पाई जाती हैं। इसमें अपन किसी का भी उदाहरण ले सकते हैं, जैसे मानव का ले लिया तो मानव मैंने आपको बताया दस की घात चौदह इतनी कोशिकाएं पाई जाती हैं। अब दस की घात चौदह मतलब दस की घात चौदह इतनी ही नहीं, फिक्स लगभग बताइए ट्राई मिलियन तक यहाँ पे अपने शरीर के अंदर कोशिकाएं पाई जाती हैं। उसके बाद में अपन आगे जो अध्ययन करेंगे, मैंने आपको कोशिका की संरचना के बारे में बता दिया। अब आगे आगे जंतु कोशिका के बारे में अपन अध्ययन करेंगे। जंतु कोशिका कैसी होती है, संरचना, ये एनिमल सेल, इसके बारे में अपना अध्ययन करेंगे। तो ये है क्या, इसके अंदर कौन कौन से भाग पाए जाते हैं। ये यहाँ पे इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट आपके दिख रहा है, इंपॉर्टेंट ये सब भाग तो कोशिकांग, लेकिन ये जो इतने भाग दिए हैं वो न्यूक्लियस केंद्रक के भाग है। किसके है? केंद्रक के भाग। शरीर का, सॉरी कोशिका का मुखिया, कोशिका का किंग, कोशिका का राजा, सेंट्रल, ठीक है। तो ये पाया जाता है। अब इसके अंदर इसके भी अलग अलग पार्ट बताए इसने, न्यूक्लियर प्योर, न्यूक्लियस यानी केंद्रिका, न्यूक्लियोप्लाज्म यानी जो केंद्रक के अंदर द्रव्य पदार्थ पाया जाता है, केंद्रक द्रव्य जो केंद्रक के अंदर रहता है, और जो केंद्रक की भित्ति होती है वो केंद्रक भित्ति। इसके बाद में गोल्जी अपार्ट्स यानी इसको अपन कहते हैं अपनी गोल्जी काय, गोल्जी काय या गोल्जी कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का शक्ति गृह, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया को कणाभ भी कहते हैं। उसके बाद में सेल मेम्ब्रेन, कोशिका की जो भित्ति पाई जाती है, कोशिका भित्ति, ठीक है, राइबोसोम, लाइसोसोम, सेंट्रियोल, इसका जो आकार होता है ये तीन तीन के समूह में पाई जाती हैं। और ये आपको दिख रही है, ये ऐसे आकार की है, टी टाइप के आकार की है। उसके बाद में आगे आपके सेंट्रोसोम, प्रोक्सिसोम, प्रोक्सिसोम, ठीक है, स्टेकोरी व्हीकल्स और साइटोप्लाज्म। तो ये जो है कोशिका के अंग होते हैं, इन्हें कोशिकांग कहते हैं। इसमें आपके एक पाई जाती है rough endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum को हिंदी में कहते हैं अंतःपरद्रव्यी जालिका, अंतःपरद्रव्यी जालिका, अंतःपरद्रव्यी जालिका। और इसमें दो प्रकार की होती है, एक तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एक होती है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसमें रफ वाली में आपको दिख रहा है ऐसे दाने दाने से दिख रहे हैं यहाँ पे इसकी सतह पे। और ये सिकनी, एक बार मैं कोई क्लास ले रहा था, एक बच्चा बोला गुरुजी मैंने एक बात बता दियो। मैं क्या क्या बताऊं भाई? बोला गुरुजी जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है यानी सिकनी, स्मूथ का मतलब क्या होता है सिकनी, और रफ का मतलब क्या होता है खुरदरी। एक होती है सिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, एक होती है खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। तो बोला गुरुजी ये जो सिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है इसके लोग क्या सिकने होते हैं? मैंने कहा ना भाई ना। कि क्यों? मैंने कहा मैं कोई वो मास्टर हूं बेटा, डॉक्टर थोड़ी हूं कि किसी का ऑपरेशन करके देखा है सिकने वाला सिकना है क्या, या खुरदरी जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका पाई जाती है वो खुरदरा है क्या? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं होती है। इसमें जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती हैं, ये जो अंतःप्रद्रव्यी जालिकाएं होती हैं, ये क्या कार्य करती है, अपने शरीर के अंदर जो प्रोटीन होते हैं ना, उनके जो परिवहन का कार्य करती हैं। इन सभी कोशिकांगों की अलग अलग परिभाषाएं हैं, इनकी अलग अलग थ्योरी लिखवाऊंगा मैं आपको। जैसे साइटोप्लाज्म है तो साइटोप्लाज्म है क्या, साइटोप्लाज्म के क्या कार्य है, ये साइटोप्लाज्म अपने शरीर को क्या कार्य करके देता है, उसके बारे में अपन पढ़ेंगे। तो अगली जो अपनी क्लास होगी उस क्लास के अंदर अपन देखेंगे कोशिका, एनिमल सेल, ठीक है, जंतु कोशिका। तो जंतु कोशिका के जो कोशिकांग है उन कोशिकांगों के बारे में अपन अध्ययन करेंगे। आज के लिए यहाँ यहाँ तक इतना ही काफी, और नेक्स्ट वीडियो में अपन मिलेंगे इसी एनिमल सेल के साथ और आगे के अपने चैप्टर करेंगे। और अगली क्लास में मैं आपको इन सब के पूरे जैसे न्यूक्लियर है, केंद्रक कहाँ पाया जाता है, केंद्रक के क्या कार्य हैं, ठीक है, वो लिखवाऊंगा सब। तो यहाँ तक काफी। जय हिंद।